Hello friends, welcome to YouTube channel. एक और न्यू अपडेट है पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसी से। जी हाँ, जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, एक और न्यू वैकेंसी आ चुकी है पैरामेडिकल स्टाफ की, भर्ती है 2022 की। इसमें हम देखेंगे कि कौन-कौन सी पोस्टें रहने वाली हैं और कौन-कौन अप्लाई इसमें कर सकता है। फ्रेंड्स, वीडियो में हम सारी जानकारी कवर करेंगे, तो वीडियो पूरी देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। नोटिफिकेशन हाल ही में Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science, Raebareli road, Lucknow, UP, India से रिलीज़ हुआ है। फ्रेंड्स, इस वैकेंसी की हम पहले बात कर चुके हैं, इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन पहले आया था Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science Lucknow से। तो फ्रेंड्स, इसका डिटेल नोटिफिकेशन आया है और इसमें बताया गया है कि कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। तो फ्रेंड्स, सारी जानकारी वीडियो में हम कवर करेंगे, तो फ्रेंड्स बने रहिएगा। Online application form are unexpected to be active from third week of January 2022। Please visit the S G P G I website regularly for final date. तो फ्रेंड्स, अभी फॉर्म भरने का डेट नहीं आया है, आपको रेगुलरली इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को चेक करना है, वहीं पे अपडेट निकल के आएगी। Process of filling the application form हम देखेंगे आप इसका फॉर्म कैसे भर सकते हैं। सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके बाद आपको filling up of balance details for of the form. इसके बाद फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोटो, सिग्नेचर और जो अदर डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अपलोड करना होगा। इसके बाद payments of fee and application form submission और print out of application form. इसके बाद आपका प्रिंट आउट आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो भी इस फॉर्म को पहले भर चुके हैं तो उनको यहाँ पे फीस पेमेंट नहीं करना होगा, आपको फिर से लेकिन ये दोबारा फॉर्म भरना होगा। कैटेगरी वाइज सीटों का विवरण आप यहाँ पे देख सकते हैं, सारा कुछ यहाँ डिटेल से दिया हुआ है। आप देखेंगे सिस्टर ग्रेड टू की यहाँ पर दो सौ बावन पोस्ट है, लेवल सात के तहत आपको सैलरी मिलेगा। इसमें आप देखेंगे जनरल की 115 है, ई डब्ल्यू एस की 14, ओ बी सी की 42, एस टी की 1 और एस सी कैटेगरी की 80 सीट्स यहाँ पर हैं। इसके बाद टेक्निकल रेडियोलॉजी के लिए यहाँ पे 34 पोस्ट है। टेक्निकल रेडियोग्राफी रेडियोथेरेपी के लिए 8 पोस्ट यहाँ पे हैं और मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट के लिए भी एक सौ सैंतीस पोस्ट हैं और जूनियर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट के लिए यहाँ पे 23 पोस्ट यहाँ पे हैं। फ्रेंड्स, अब हम देखेंगे कि ऑनलाइन फॉर्म भरते वक्त आपको यहाँ पे कितना रुपया पेमेंट करना होगा। तो जनरल कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं उनको एक हज़ार रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी रहेगा और एक सौ अस्सी रुपये जी एस टी रहेगा। इस प्रकार टोटल आपके ग्यारह सौ अस्सी रुपये रहेंगे। इसके बाद ओ बी सी या ए डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए एक हज़ार रुपये रहेगा एप्लीकेशन फ़ी और एक सौ अस्सी रुपये जी एस टी। इस प्रकार से ग्यारह सौ अस्सी रुपये का पेमेंट आपको करना होगा। S C S T category के जो भी कैंडिडेट हैं उन्हें सात सौ आठ रुपये का पेमेंट करना होगा, एक सौ आठ रुपये जी एस टी रहेगा और छः सौ रुपये आपका एप्लीकेशन फ़ी रहेगा।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम देखेंगे कि आपको क्या यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है। तो सिस्टर ग्रेड टू के लिए आपको बीएससी नर्सिंग होना चाहिए, आप देखेंगे, और यहाँ पर दो साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए, पचास बेडेड हॉस्पिटल आफ्टर। यहाँ पे आप देखेंगे अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपके पास एक्सपीरियंस मांगा जाएगा, और बीएससी नर्सिंग अगर आपने किया है तो आपको यहाँ पर नर्सिंग काउंसिलिंग में पंजीयन आपका होना चाहिए। इसके बाद है टेक्निकल रेडियोलॉजी के लिए ten plus two with science subject और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए और एक साल का आपके पास रेडियोग्राफर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपने बीएससी इन रेडियोग्राफी किया है तो आप फ्रेशर भी हों तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद रेडियोग्राफी टेक्निकल के लिए आपको ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए पीसीबी से और दो साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, एक साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए रेडियोग्राफर की पोस्ट पर अगर आपने डिप्लोमा किया है। और अगर आपने बीएससी किया है तो आपको अनुभव नहीं होगा तो भी चल जाएगा। मेडिकल Lab technologist का भी यही है फ्रेंड्स, बीएमएलटी आपके पास होना चाहिए और हंड्रेड बेड हॉस्पिटल में आपके पास काम करने का अनुभव होना चाहिए। जूनियर मेडिकल Lab technologist के लिए ट्वेल्थ आपको पीसीबी से पास होना चाहिए, दो साल का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए और सौ बेड अस्पताल में आपका काम करने का अनुभव रहना चाहिए। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है इस वैकेंसी के लिए। The selection will be done on the basic of the marks obtained on the common recruitment test CRT only. Hall ticket for the common recruitment test CRT. पहले आपका कॉमन रिक्वायरमेंट टेस्ट रहेगा सीआरटी, उसके बाद आपका यहाँ पर मेरिट लिस्ट आएगा, जिसके बाद आप देखेंगे इसका सिलेबस भी यहाँ पे है। इस, इसके बाद आपका स्किल टेस्ट रहेगा, स्किल टेस्ट के बाद ही आपका फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनेगा।